नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ धनु लगन व मिथुन राशि के लिए वर्ष 2025 का वार्षिक राशिफल। सबसे पहले आपको नववर्ष की बधाई कि नया साल आपके लिए शुभ जाए और माता रानी अपनी कृपा आपके ऊपर बनाए रखे। सबसे पहले हम समझें कि धनु लगन व मिथुन राशि का क्या अर्थ है। यह आपकी पहली लगन कुंडली है, पहले भाव में नौ नंबर लिखा है, इसका अर्थ है आपका धनु लगन। चंद्रमा जो है सप्तम भाव में बैठा है तीन नंबर में, इसका अर्थ है आपकी मिथुन राशि। यानी आपका कॉम्बिनेशन अगर धनु लगन व मिथुन राशि का बनता है तो आप ये वीडियो देखकर लाभ उठा सकते हैं। धनु लगन में इस समय अगर हम बात करें तो शनि महाराज उनतीस मार्च 2025 को आ जाएँगे चौथे भाव में। वर्ष के आरंभ में देवगुरु बृहस्पति जो कि लग्नेश हैं वो छठे भाव में रहेंगे, जो इतने शुभ नहीं हैं, लेकिन चौदह मई से गुरु सप्तम में आ जाएँगे जहाँ का वो शुभ फल देते हैं। चौदह मई से लेकर उन्नीस अक्टूबर 2025 तक गुरु शुभ हैं और 20 अक्टूबर से लेकर चार दिसंबर तक जब गुरु जब तक गुरु अष्टम में रहेंगे वो आपके लिए अशुभ रहेंगे। यानी धनु लगन से वर्ष के आरंभ में भी गुरु इतने शुभ नहीं है, लेकिन वर्ष के बीच में गुरु शुभ हैं और वर्ष के अंत में गुरु शुभ नहीं है। तीस मई से राहु तीसरे भाव में और केतु आपके भाग्य भाव में रहेंगे। मिथुन राशि से बात करें तो उनतीस मार्च को शनि महाराज दशम में आ जाएँगे, राहु भाग्य भाव में, केतु तीसरे भाव में। वर्ष के आरंभ में गुरु द्वादश में होंगे जो शुभ नहीं है। आगे चल के गुरु लगन पर आ जाएँगे जो थोड़े से शुभ हो जाएँगे। और जो बीस बीस अक्टूबर 2025 से जो गुरु आएँगे कर्क राशि में जो चार दिसंबर तक रहेंगे वो आपके लिए बिल्कुल ही शुभ होंगे बीस अक्टूबर से चार दिसंबर 2025 तक। अब इसी परिप्रेक्ष्य में देखते हैं कि अगर हमारा धनु लगन व मिथुन राशि है तो ये वर्ष हमारे लिए कैसा जाने वाला है। देखिए, सबसे पहले बात करें कि इस इस वर्ष हमारा कैरियर कैसा रहेगा। तो इस वर्ष कैरियर के लिए अगर हमारे पास समय निकल के आता है तो काफ़ी लंबा समय निकल कर आ रहा है, जो शुभ समय है जिसमें हमारे कैरियर से जुड़ी शुभ घटनाएँ घट सकती हैं। वो शुभ समय निकल कर आता है जैसे ही गुरु मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे चौदह मई 2025 से चार दिसंबर 2025 तक। ये वो समय है जब आपके लिए कैरियर से जुड़ी शुभ घटनाएँ घट सकती हैं। कैरियर में आपको नए अवसर मिल सकते हैं। आप लंबे समय से जॉब की तलाश में थे तो जॉब मिल सकती है। वर्तमान जॉब में आपकी प्रमोशन हो सकती है। साथ ही साथ क्योंकि मिथुन राशि से अष्टमेश आपके दशम में बैठा है तो इस वर्ष आपके ट्रांसफर की भी संभावना बनती है। और ये वर्ष संकेत दे रहा है कि आप किसी न किसी कारण से जॉब जरूर बदलेंगे। जो लंबे समय से विदेश जाने के लिए सोच रहे थे उनका समय भी अच्छा है और बाई चांस आपको अपनी जगह पर जॉब नहीं मिल पा रही तो ये वर्ष ऐसा है कि अगर आप स्थान परिवर्तन करेंगे तो आपको स्थान परिवर्तन से लाभ होगा और आपको मनचाही जॉब मिल जाएगी। इस वर्ष की खास बात कि अचानक ही आपको कोई नया अवसर मिल सकता है।
तो ओवरऑल कैरियर के लिए एक अच्छा समय है। कैरियर के लिए अगर हम बात करें कि परेशानी का समय स्टार्टिंग का होगा सिर्फ जब एक जनवरी से लेकर तेरह मई तक देवगुरु बृहस्पति आपके छठे भाव में होंगे, तब आप मन में कुछ असंतुष्टि रहेगी, काम की कुछ अधिकता रहेगी, कार्यस्थल पर विवाद वगैरह हो सकता है एक जनवरी से लेकर तेरह मई तक, जब धनु लगन से गुरु छठे होंगे। धनु लगन से गुरु छठे होंगे और मिथुन राशि से गुरु बारहवें होंगे। ये वो समय होगा जब आपके मन में कैरियर को लेकर असंतुष्टि रहेगी, आप सेटिस्फाइड नहीं रहेंगे, बार बार आपके दिमाग में जॉब बदलने का विचार आएगा। एक जनवरी से लेकर तेरह मई 2025 के बीच में कैरियर में कुछ परेशानी। लेकिन चौदह मई से जो आपका समय शुरू हो रहा है वो चौदह मई से लेकर चार दिसंबर तक शुरू हो रहा है, जब आपको कैरियर से जुड़े नए अवसर मिल सकते हैं। ये बात हो गई कैरियर की, या कि आपको कैरियर से जुड़ा कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेना है तो चौदह मई 2025 से चार दिसंबर तक लीजिए। चौदह मई से चार दिसंबर के बीच में अगर आपकी कोई कोर्ट केस की डेट आती है तो वो आपके लिए पॉजिटिव रहने वाली है। और इस वर्ष संभावना है कि आप प्रॉपर्टी में निवेश कर सकते हैं, उसका बहुत अच्छा योग आपका बन रहा है, वर्ष के आरंभ में भी बन रहा है, वर्ष के अंत में भी बन रहा है। धनु लगन से गुरु सप्तम में बैठ के लगन को देख रहे हैं, जिसके कारण आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा, लग्नेश की लगन पर दृष्टि है, सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, निर्णय सही जाएँगे। और इस वर्ष मिलेगा आपको भाग्य का साथ। भाग्य का साथ मिलने का अर्थ है कि हम जो प्रयत्न करते हैं उसमें सफलता मिलती है। ये वर्ष विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा जाने वाला है। जो अपने विवाह के इंतजार में थे उनका विवाह तय हो सकता है, और जो दंपति संतान प्लान करना चाहते थे संतान प्लान कर सकते हैं। इस वर्ष आपकी कोई ना कोई धार्मिक यात्रा, कोई तीर्थ यात्रा या गंगा स्नान हो सकता है। जैसे मैंने बता दिया कि आपके लिए सावधानी के दिन जो कैरियर के लिए हैं वो है एक जनवरी से तेरह मई, जब मन में कुछ असंतुष्टि की भावना रहेगी कैरियर को लेकर। इस वर्ष पिता के स्वास्थ्य को लेकर चिंता हो सकती है। माता पिता दोनों के स्वास्थ्य को लेकर इस, इस वर्ष चिंता रहने की संभावना है, क्योंकि धनु लगन से शनि चौथे भाव में होंगे और मिथुन राशि से दशम में होंगे, तो माता पिता दोनों के स्वास्थ्य की चिंता। एक जनवरी से लेकर तेरह मई तक आपके काम में मेहनत थोड़ी अधिक होगी और आप जो निर्णय लेंगे उन निर्णयों में भी देरी होगी और निर्णयों के रिजल्ट भी आपको लेट मिलेंगे। इस वर्ष खर्चों की अधिकता रहेगी, खर्चे आपके अधिक होंगे। और अगर आपने कोई प्रॉपर्टी खरीदी है या आप कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं या आपके पास कोई पुरानी प्रॉपर्टी है उसे बेचना चाहते हैं या लंबे समय से कोई प्रॉपर्टी से जुड़ा कोई विवाद चल रहा है तो उसमें कुछ नेगेटिविटी आने की संभावना है। अगर धनु लगन व मिथुन राशि की कोई गर्भवती महिला है तो इस वर्ष अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। तो मेरा यह मानना है कि कैरियर के हिसाब से वर्ष बहुत शुभ जाने वाला है, क्योंकि इसमें चौदह मई से लेकर आपके पास चार दिसंबर 2025 तक का समय है जब कैरियर से जुड़े आपको शुभ अवसर मिल सकते हैं और सामाजिक जीवन के लिए भी घर बहुत अच्छा है, पारिवारिक जीवन भी आपका अच्छा रहेगा। तो धनु लगन व मिथुन राशि के लिए वर्ष 2025 पचपन परसेंट तक बढ़िया जाने वाला है। और बाई चांस आपकी दशाएं बहुत शुभ हुई, जैसे गुरु की, मंगल की या सूर्य की दशा अंतर्दशा चल रही होगी तो परसेंटेज पचपन से साठ भी जा सकती है।
अब हम देखते हैं कि इस वर्ष हमें रेमेडी क्या करनी है। इस वर्ष क्या होगा कि वर्ष के आरंभ में गुरु कुछ नेगेटिव होंगे, फिर बीच में भी आगे चल के थोड़े से गुरु नेगेटिव रहेंगे। तो इस वर्ष हमें गुरु का ज़रूर रेमेडी करनी है। गुरु का कोई ना कोई उपाय करना है, उसके लिए हमें पीली वस्तु का दान करना है हर गुरुवार को। अब वो पीली वस्तु चने की दाल भी हो सकती है, हल्दी भी हो सकती है, पीला कपड़ा भी हो सकता है, गुरुवार को दान करना है। हर गुरुवार को गाय को भीगी हुई चने की दाल खिलाएँ और रोज गाय को रोटी दें। इसके अलावा मिथुन राशि से अष्टमेश दशम भाव पर चल रहा है। अगर आपको लगे बार बार कि आप जो करना चाहते हैं वो आप कर नहीं पा रहे, आपको मनचाही जॉब नहीं मिल रही या कैरियर में कुछ ज़्यादा बाधा आ रही है, आप लंबे समय से जॉब की तलाश में अगर आपको जॉब नहीं मिल रही तो उसके लिए शनि महाराज का सबसे बढ़िया उपाय है कि आप हनुमान जी को चोला चढ़ाएँ। आप आठ शनिवार को हनुमान जी को चोला चढ़ा दीजिए। मैंने कई अपने वीडियो में विधि भी बता रखी है हनुमान जी को चोला कैसे चढ़ाया जाता है। उसमें आपको पुजारी से संपर्क करना पड़ेगा और घर से ही चमेली का तेल, सिंदूर, चांदी का बरक, मोतीचूर के लड्डू और पान लेके जाने पड़ेंगे। वहीं पुजारी आपके सामने चोला चढ़ाएगा, फिर सिंदूर को ग्रहण करिए। आठ शनिवार लगातार हनुमान जी को चोला चढ़ा देंगे तो ये शनि महाराज जो आपके मिथुन राशि से दशम में बैठे हैं और धनु लगन से चौथे भाव में बैठे हैं, वो आपको बढ़िया रिज़ल्ट देने लगेंगे और कैरियर में आप जो चाहते हैं वो रिज़ल्ट आपको फ़ौरन मिल जाएगा। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था कि धनु लगन व मिथुन राशि के लिए वर्ष 2025 पचपन परसेंट तक बढ़िया जाने वाला है। पुनः आपको नंबर्स की बधाई। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपनी वीडियो अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।